नमस्कार दोस्तों, जानो टीवी में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे पुनर्नवा के पेड़ की। जी हाँ, यह एक ऐसा औषधीय पौधा है जिसका महत्व हम नहीं समझते, क्योंकि यह पैरों तले कुचला जाता है। यह आपको सिर से एक नया जीवन देने की क्षमता रखता है, इसलिए इसे पुनर्नवा कहा जा जाता है और यह हर मौसम में उग जाता है। इसके कई सारे फ़ायदे हैं जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं। तो आइए जानते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। आपको युवा बनाए, जैसा कि इसका नाम वैसा ही इसका काम, क्योंकि यह व्यक्ति के बुढ़ापे को काफ़ी हद तक कम कर देता है। रोज़ाना दो चम्मच पुनर्नवा के जड़ के रस का सेवन करने से आपके अंदर की यौन शक्ति बढ़ती जाती है और आप फिर से युवा होने लगते हैं। आँखों के लिए यह आँखों की कई सारी बीमार समस्याओं में लाभदायक है, जैसे आँखों में पानी आने पर इसकी जड़ों को घिसकर दूध या शहद के साथ लेने से आपके आँखों की खुजली मिट जाती है। इसके अलावा इसी तरीके से आँखों से आ रहे पानी को रोका जा सकता है। रतौंधी की समस्या होने पर कांजी के साथ पुनर्नवा की जड़ को घिसकर आँखों में लगाने से रतौंधी दूर हो जाती है। गुर्दे के लिए, गुर्दे की कई सारी समस्याएं जैसे कि इसमें इन्फेक्शन या फिर पथरी को या बहुत जल्दी ही ठीक कर देता है। पुनर्नवा की पत्तियों को पीसकर उसका काढ़ा बनाकर पीने से आपको इस समस्या में बहुत जल्दी आराम मिलता है। नींद के लिए, आज के समय में अनिद्रा हर किसी की समस्या बनी हुई है और <coughs> शायद ही ऐसा कोई होगा जो पूरी और गहरी नींद नहीं ले पाता हो। इसका बेहतरीन इलाज है पुनर्नवा। पुनर्नवा की जड़ों का काढ़ा पीने से आपको बेहतर नींद आती है और आप सुबह खुद को तरोताज़ा महसूस करते हैं। यह काढ़ा आप सोने से आधे घंटे पहले लें और रोज़ाना लेने से आपकी अनिद्रा दूर हो जाती है। अस्थमा में, अस्थमा जैसी गंभीर बीमारी में बहुत फ़ायदेमंद है। लगभग 50 मिलीग्राम हल्दी पाउडर के साथ तीन ग्राम पुनर्नवा की जड़ को मिलाएं और इसका बढ़िया मिश्रण बना लें। अब रोज़ एक चम्मच इसका सेवन करने से आपको अस्थमा में आराम मिलता है। त्वचा के लिए, त्वचा में खुजली या दानों के साथ लाल चकत्ते होने की स्थिति में यह बहुत फ़ायदेमंद है। आप पुनर्नवा के जड़ों को तेल अपने शरीर में रोज़ाना लगाएं और कुछ दिनों के लिए किसी भी तरह की केमिकल वाली चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, जिससे शरीर में होने वाले किसी भी प्रकार को रोग को ये पुनर्नवा का पौधा बहुत जल्दी ठीक करता है। गठिया, जी हाँ, गलत खान पान और बढ़ती उम्र की वजह से होने वाले रोग गठिया में यह बहुत उपयोगी है। एक ग्राम पुनर्नवा की जड़ लें और इसका पाउडर बना लें और इसमें थोड़ी सी कपूर के साथ थोड़ी सी अदरक मिलाएं और सेवन करें। इसका आपको गठिया में बहुत जल्दी आराम मिलने लग जाएगा और आप बहुत जल्दी अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे। तो दोस्तों, इसी प्रकार की और रोचक जानकारी के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।